Hello viewers, welcome back to my channel. I am Vanshika. तो गाइज़ आज हम एक और न्यूमेरिकल सॉल्व करने जा रहे हैं जो हमने अपनी चैप्टर नंबर ट्वेल्व इलेक्ट्रिसिटी से लिया है। तो सबसे पहले क्वेश्चन रीड कर लेते हैं। An electric motor takes five ampere from a two hundred volt line. तो बोला जा रहा है कि एक electric motor है वो करंट कंज्यूम कर रही है फाइव एम्पियर और उसका पोटेंशियल डिफरेंस हमें दिया हुआ है two hundred twenty volt. Determine the power of the motor. तो हमें क्या निकालना है, हमें पावर निकालना है उस मोटर की। And the energy consumed in two hours, और दो घंटे में कितना एनर्जी वो कंज्यूम कर लेगी हमें ये निकालना है। तो सबसे पहले पावर निकालेंगे। सबसे पहले न्यूमेरिकल में हमें गाइस जो जो गिवन होगा हम उसे राइट कर लेंगे। यहाँ पे करंट गिवन है five ampere, potential difference two hundred volt, time हमें गिवन है टू our. तो सबसे पहले निकाल लेते हैं पावर। अब पावर निकालने के लिए मेरे पास दो चीज़ यहाँ पे गिवन है, वी और आई। तो मैं उसी के हिसाब से अपना पावर निकाल लेती हूँ। तो मैं रिलेशनशिप यूज़ कर लूँगी। यहाँ पे फॉर्मूला है हमारे पास पावर V into आई। तो वी दिया हुआ है टू हंड्रेड ट्वेंटी और आई हो गया हमारा फाइव। अब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये नंबर आएगा वन वन ज़ीरो ज़ीरो और ये पावर निकल गई, ये होगी हमारी वन थाउजेंड हंड्रेड वोट। ठीक है, पावर का यूनिट होता है वॉट, हमने वो लिख लिया। अब ये एक चीज़ हमसे कही थी कि पावर निकालो, हमने निकाल लिया। Then हमें कहा जा रहा है क्या निकालना है, हमें एनर्जी निकालना है, कितने घंटे में टू दो टू आवर्स में कितना एनर्जी कंज्यूम होगा हमें वो निकालना है। तो एनर्जी के लिए अब हम क्या करेंगे गाइस, एनर्जी के लिए हम फॉर्मूला लिखेंगे P into T. Power अभी हमने निकाला वन वन ज़ीरो इंटू हम टाइम, टाइम हमें कितना गिवन है गाइस, टू आवर्स गिवन है, टू आवर्स गिवन है। तो यहाँ पे अब दो घंटे है तो एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, सिक्सटी। तो यहाँ पे दो घंटे के हिसाब से हमने दो बार लिख लिया। अब आप इसको पूरे को सॉल्व करेंगे तो आपके पास नंबर आएगा सेवन नाइन टू, ये आ गया ज़ीरो और यहाँ से one two three, yes two three four, yes guys four zero आ गई यहाँ पे टू और यहाँ की भी टू, तो ये होगी टोटल फोर जीरोज होगी। तो ये आ गया seven nine two zero zero zero. ठीक है, ये हमारा गाइस आंसर आ गया। अब यहाँ हमने क्या निकाला, हमने एनर्जी निकाली, एनर्जी का यूनिट होता है जूल, तो यहाँ पे हम राइट कर लेंगे। इसे अब क्या करेंगे, अब इसे हम पॉइंट्स में भी राइट कर सकते हैं, अगर ऐसे भी लिखेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर हम इसे पॉइंट्स में लिख लेते हैं seven point nine two into ten की पावर। अब टेन की पावर क्या आ जाएगी, टेन की पावर आ गई सिक्स, पहले फोर जीरो थी और दो के बाद हमने पॉइंट छोड़ा तो ये हो गया फाइव सिक्स, तो ये आ गया और यहाँ पे आ जाएगा जूल। तो हमारे पास एनर्जी भी आ गई। I hope guys आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।